यहाँ पर आप सीखते हैं बिल्कुल शुरुआत से इंग्लिश पढ़ना। छोटे छोटे वाक्य होंगे, रोज़ाना प्रयोग होने वाले शब्द होंगे, जिनका हिंदी में यहाँ पर आप मीनिंग सीखेंगे। वाक्यों का हिंदी में translation होगा, यानी कि हिंदी में अनुवाद होगा, जिससे धीरे धीरे आपको इंग्लिश पढ़ने के साथ साथ सही वाक्यों की पहचान होगी, उनको आसानी से समझ पाएंगे। इस क्लास में आप ढेर सारे ऐसे sentenses और वर्ड्स को सीखेंगे जो रोज़ाना आपके काम आते हैं और कंटिन्यू इस प्रोसेस को, यानी लगातार इस प्रोसेस को अप्लाई करने से, जारी रखने से आप अपने इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं। की क्लास में भी कुछ इंपॉर्टेंट और यूज़फुल वर्ड मीनिंग्स होगी, जो वर्ड्स होंगे उनका उच्चारण, प्रोनाउंसिएशन बताऊंगी, हिंदी में मतलब भी बताऊंगी, क्योंकि जब भी आप कोई रीडिंग करेंगे तो वहाँ पर उसका हिंदी में अगर translation करते हैं, अनुवाद करते हैं, तो ये वर्ड्स सामने आते हैं, तो इनका जब तक मतलब पता नहीं हो तो अनुवाद करने में परेशानी होगी। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर है अबाउट। क्या है? अ और फिर बाउट। अबाउट का मतलब के बारे में, किसी के बारे में जब बात करते हैं तो अबाउट मी, अबाउट हर, इस तरीके से बोलते हैं। तो अबाउट मतलब के बारे में, किसी के बारे में। फिर ये है ऐड। ऐड का मतलब जोड़ना। क्या है? A double D add. Add का मतलब जोड़ना। ऐड के बाद है आफ्टर। क्या है? आफ, ए एफ, आफ और टर। आफ्टर का मतलब के बाद, किसी के बाद, तो आफ्टर इस तरीके से इसको बोलेंगे आफ्टर। ये है अ गो। क्या है? अगो। अगो का मतलब पहले, तीन साल पहले, पहले या चार साल पहले, तो फोर इयर्स अगो इस तरीके से बोलते हैं, तो अगो। नेक्स्ट यहाँ पर है एनी। क्या है? एनी। एनी का मतलब कोई, एनी का मतलब कोई। फिर ये है एज। ये जो ए एस, एज का मतलब किसी की तरह होना, तो एज किसी के जैसा होना, एज, तो एज का मतलब की तरह है या की जैसे, किसी की तरह या किसी की जैसे, तो एज। ये है आस्क। क्या है? आस्क। आस्क का मतलब होता है पूछना, आस्क का मतलब पूछना। एट, इसको पढ़ेंगे एट। ये जो एट है ये ईट की, ईट है, E A T, eat. Eat का मतलब खाना और एट का मतलब खाया, तो ईट की ये सेकेंड फॉर्म है, यानी भूतकाल में इस एट का यूज़ होता है और होता रहता है। ये है अ, ए को अ और वे, अवे। अवे का मतलब दूर, अवे, अवे मतलब दूर। अगर सिर्फ वे होता सिर्फ वे होता तो इस वे का मतलब होता है रास्ता या मार्ग। ये है बैक, क्या है? B A C K back, C K को क पढ़ रहे हैं। बैक का मतलब पीछे होता है, ठीक है। बैक का मतलब एक पीछे होता है, जो पीठ होती है पीठ को भी बैक बोलते हैं। ये दोनों ही देखें यहाँ पर बी ई डी इसको भी बैड पढ़ेंगे, बी ए डी इसको भी बैड पढ़ेंगे। तो स्पेलिंग दोनों की डिफरेंट है, अलग-अलग है, लेकिन उच्चारण दोनों का सेम है और मतलब सेम नहीं है, मतलब भी अलग है। ये जो बैड होता है ना, इस बैड का मतलब तो बुरा है, जैसे गुड का ऑपोजिट होता है बैड, तो ये वो वाला बैड है। गुड का मतलब क्या होता है? अच्छा, और बैड का मतलब बुरा। और ये जो बेड है, ये जो बेड है, ये बेड जो बिस्तर, जिस बेड पर आप सोते हैं वो बेड है। तो इस तरीके से दोनों की स्पेलिंग का ध्यान रखें कि कौन सा बेड लिखना है, यानी बुरा वाला ये जो बेड है, गुड का बेड जो होता है वो लिखना है, या बिस्तर वाला ये जो बेड है वो लिखना है, तो इसका ख्याल रखें। फिर यहाँ है बी, क्या है बी, ये डबल ई लॉन्ग इसका उच्चारण। बी का मतलब मधुमक्खी, क्या होता है? बी का मतलब मधुमक्खी। यहाँ पर है बर्ड, बर्ड का मतलब पक्षी, I R को अर करके इसका उच्चारण होगा। ये है बोथ, टी एच को थ पढ़ा जा रहा है तो बोथ का मतलब दोनों, बोथ का मतलब दोनों। आगे है ये है ब्रिंग, बी आर को ब्र और इंग, ब्रिंग हो गया। आर I N G ring होता है, अगर सिर्फ ये बी नहीं होता आर I N G होता तो रिंग, रिंग का मतलब अंगूठी, लेकिन यहाँ पर है ब्रिंग, बी आर भी है, यानी बी आर को ब्र और इंग। ब्रिंग का मतलब लाना, ब्रिंग का मतलब लाना। और ये है बाय, यहाँ पर देखें इसको पढ़ेंगे बी यू वाई को, इसको भी बाय पढ़ेंगे और बी आई इसको भी बाय पढ़ेंगे, दोनों का उच्चारण सेम है। इस बाय का मतलब होता है द्वारा, किसी के द्वारा कोई काम किया जाना, तो बाय मी इस तरीके से बोलेंगे। और ये जो बाय है खरीदना, कोई चीज़ आप बाय करते हैं, खरीदते हैं, तो उसके लिए ये वाली स्पेलिंग आती है बाय। तो दोनों का ध्यान रखें कि कौन से बाय की बात हो रही है, कौन से स्पेलिंग आपको लिखनी है और पढ़ रहे हैं तो किस तरीके से उसका अनुवाद निकालना है। तो इस बाय का मतलब बहुत ज़्यादा यूज़ आएगा, ये भी बाय का मतलब खरीदना, कोई चीज़ आपने बाय की तो वो बाय। फिर यहाँ है कॉल, एक तो कॉल, इसका उच्चारण देख लिया कि कॉल है, ए डबल एल को ऑल पढ़ते हैं तो सी आ गया तो कॉल हो गया। कॉल के भी दो मतलब हो गए हैं, जैसे एक तो कॉल किसी को कॉल करते हैं, फ़ोन करते हैं, दूसरा किसी को बुलाते हैं तो उसके लिए भी कॉल वर्ड का यूज़ होता है, कॉल। आगे है चाइल्ड, इसको चाइल्ड पढ़ेंगे, चाइल्ड का मतलब बच्चा, चिल्ड्रन का मतलब होता है बच्चे और उसका सिंगुलर हो गया चाइल्ड यानी कि बच्चा।
इसको चाइल्ड करके पढ़ेंगे। फिर ये है सिटी, क्या है? सिटी। तो यहाँ पर सी को स पढ़ा जा रहा है सिटी में, क्या पढ़ा जा रहा है? स। यहाँ पर एस ना लिखें, सिटी का मतलब होता है शहर, सिटी मतलब शहर। ये है क्लीन, क्लीन करना मतलब साफ करना, क्लीन। यहाँ पर ई ए का उच्चारण बड़ी के रूप में। ये है कोल्ड, ओल्ड कोल्ड, यानी ओ एल डी तो ओल्ड होता है, सी लग गया तो कोल्ड, कोल्ड का मतलब ठंडा। इसको पढ़ेंगे कॉर्न, क्या है इसका उच्चारण? कॉर्न, कॉर्न। कॉर्न का मतलब होता है मक्का, जो होता है मक्का या मक्की, उसको बोलते हैं कॉर्न। ये है क्राई, क्या है? क्राई। लास्ट में इस तरीके से छोटे स्पेलिंग्स में आपको दो, दो तीन वर्ड्स की, तीन वर्ड्स की जो स्पेलिंग्स मिलेगी। वाई जो है आर के साथ आता, आई करके इसका उच्चारण होता है, आर के साथ भी हो सकता है और ऐसे विदाउट आर भी हो सकता है, तो वाई को आई करके पढ़ेंगे। और भी इसके उच्चारण होते हैं, सिर्फ ये आई करके ही पढ़ा जाए ऐसा नहीं है, तो जैसे जैसे प्रैक्टिस करेंगे वैसे वैसे सीखते जाएंगे। क्राई का मतलब रोना, इसको क्री करके नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वाई का उच्चारण ई करके भी होता है। जो वाई होता है वो कॉन्सोनेंट्स, आधा कॉन्सोनेंट्स का स्वर देता है, यानी वाई का जो कॉन्सोनेंट का स्वर होता है, व्यंजन का स्वर होता है, वो य होता है, और वाउल का इसका उच्चारण भी होता है, मतलब स्वर के रूप में भी इसको प्रोनाउंस किया जाता है। जैसे आई यहाँ पर पढ़ते, आई पढ़ते हैं, ई पढ़ते हैं इसको, तो ये प्रैक्टिस से ही आपको समझ में आएगा। क्राई हो गया। फिर ये है, अब जैसे डबल ओ को बड़े ओ के रूप में, छोटे ओ के रूप में प्रोनाउंस किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पर ओ को ओ के रूप में ही, डबल ओ को ओ के रूप में प्रोनाउंस किया जा रहा है। इसको डूर करके नहीं पढ़ेंगे, इसको हम डोर पढ़ेंगे। डोर का मतलब होता है दरवाज़ा, तो दरवाजे को हम कभी डूर करके नहीं पढ़ते, डूर या डूर करके नहीं पढ़ेंगे, डोर। तो इस तरीके से आपको पता चला कि हर जगह यहाँ पर इस स्पेलिंग में हर जगह बड़े ओ के रूप में या छोटे ओ के रूप में नहीं प्रोनाउंस करते डबल ओ को, यहाँ पर ओ के रूप में भी प्रोनाउंस किया है, तो करते हैं, ऐसा इसका कोई रूल नहीं है। डोर का मतलब दरवाज़ा। फिर यहाँ पर है डू और इंग। डू का मतलब क्या होता है? सिर्फ डू होता है तो करना, और आईएनजी जुड़ गया है तो कर रहा है या फिर कर रहा था, इस तरीके से, या फिर कर रहा होगा, इस तरीके से इसका मीनिंग निकल जाएगा। यह है ड्राई, जैसे क्राई आया वैसे ही ड्राई, ड्राई का मतलब सूखा, तो आई करके इसका उच्चारण वाई का। डी आर को ड्र, सी आर को यहाँ पर क्र पढ़ा। ये है ईच, यानी ई ए को बड़ी ई के रूप में, तो ईच का मतलब प्रत्येक या हर। ये एंड हो गया, ए एन डी, एंड यहाँ पर एंड का मतलब और।
फॉल, यहाँ पर इसको फाल नहीं पढ़ेंगे, एफ ए डबल एल, इसको फॉल पढ़ेंगे। ए डबल एल को ऑल पढ़ते हैं, तो वैसे ही एफ का साउंड फ हो गया तो फॉल बन गया। फॉल का मतलब गिरना, फॉल का मतलब गिरना। ये है फॉर, क्या है? फॉर। एक होता है एफ ओ यू आर, वो फोर तो चार होता है, ये फोर जो होता है इसका मतलब होता है के लिए, फोर के लिए। यहाँ पर है फीड, डबल ई को बड़ी ई के रूप में। फीड का मतलब खाना खिलाते हैं किसी को तो फीड कराना, तो फीड। ये है फीट। यहाँ पर देखें ये फीट है और ये फुट है, दोनों में डिफरेंस है। जैसे फीट जो होता है ना, पैर का पंजा, उसको फीट बोलेंगे। सिर्फ पैर की बात करते हैं तो फुट बोलेंगे। तो ये फीट पैर का पंजा और फुट पैर। यहाँ पर है फेल, जैसे यहाँ पर आपने देखा फॉल, फॉल का मतलब गिरना, इसी का दूसरा रूप हो गया फेल यानी कि गिरा, फेल यानी कि गिरा। और तीसरा रूप इसका क्या होता है? फॉलन, फॉलन, फॉल, फेल और फॉलन, इस तरीके से। इसको पढ़ेंगे फाइन, क्या पढ़ेंगे? फाइन। जब लास्ट में ई आ रहा है तो ये जो आई है इसको आई करके ही पढ़ेंगे, यानी आई के बाद में ये एन एक कॉन्सोनेंट है, फिर ई आता है तो आई को आई पढ़ते हैं। तो फाइन, फाइन का मतलब ठीक, फाइन का मतलब ठीक, या फिर कोई फाइन लगाते हैं, कोई चार्ज लगाते हैं तो वो फाइन अलग होता है, वो भी फाइन होता है, और फाइन का मतलब ठीक या अच्छा होना तो वो भी फाइन। ये है फायर, क्या है? यहाँ पर भी आई को आई पढ़ रहे हैं और ये आई आर है तो अर करके इसका उच्चारण, फायर, क्या है? फायर। फायर का मतलब आग, फायर का मतलब आग। और ये है फर्स्ट, क्या है? फर्स्ट। फर्स्ट का मतलब पहला या प्रथम, फर्स्ट। फिर ये है फिश, क्या है? फिश, फिश, एस एच को श, फिश, फिश का मतलब मछली। और फिक्स, फिक्स का मतलब निश्चित कर लेना, निश्चित करना या तय करना, फिक्स कर लिया है तो वो फिक्स। ये है फ्लैग, फ्लैग का मतलब झंडा, फ्लैग मीन्स झंडा या ध्वज। ये है फ्लोर, क्या है? फ्लोर। यहाँ पर ओ करके यानी डबल ओ का उच्चारण हो रहा है। डोर में जैसे हमने देखा वैसे फ्लोर में, तो ये भी उच्चारण है डबल ओ का। फ्लोर का मतलब एक तो फर्श होता है और एक मंजिल होती है कि कौन से माले में कौन सी मंजिल में आप रहते हो, तो वो फ्लोर कौन सा माला। तो इस तरीके से दो इसके मतलब हो गए। एफ एल को फ्ल पढ़ा और डबल ओ को ओ करके उच्चारण, आर है तो र का साउंड दे रहा है, फ्लोर हो गया। फिर ये है फ्लाई, क्या है? फ्लाई। जैसे फ्राई अभी पढ़ा था वैसे ही फ्लाई, आई करके वाई का उच्चारण। फ्लाई का मतलब उड़ना, फ्लाई करना।
ये है फूड, फूड का मतलब भोजन या खाना, फूड का मतलब भोजन या खाना। हेयर, हेयर का मतलब बाल, हेयर का मतलब बाल। यहाँ पर ये स्पेलिंग जो दे रखी है इस हेयर का मतलब बाल होता है, लेकिन अगर स्पेलिंग होती एच ई आर ई तो उस हेयर का मतलब यहाँ होता। अगर स्पेलिंग होती एच ए आर ई तो उस हेयर का मतलब खरगोश होता। तो इस तरीके से हेयर के सेम प्रोनाउंसिएशन वाली और भी स्पेलिंग्स है, लेकिन मतलब और स्पेलिंग्स दोनों की अलग अलग है, ठीक है। फिर यहाँ है ग्रो, ग्रो का मतलब बढ़ना, जी आर को ग्र, ओ डब्ल्यू को ओ, ग्रो का मतलब बढ़ना। ग्र आस, ग्रास का मतलब घास। गोइंग, गो का मतलब जाना और I N G लग गया तो जा रहे हैं या जा रहे थे या जा रहे होंगे, गोइंग। इनका यूज़ हम कंटिन्यूअस टेंस में करते हैं। ये जो वर्ब्स आ जाती है ना क्रिया इनका। ग्ल एड, ग्लैड का मतलब खुश या प्रसन्न, ग्लैड होना। फिर यहाँ पर है गिव, क्या है गिव, गिव का मतलब देना, गिव का मतलब देना। जैसे काफ़ी सारे स्पेलिंग्स में मैंने आपको बताया कि आई, आई आया और उसके बाद में एक कॉन्सोनेंट आ गया, लास्ट में ई आता है तो आई को आई पढ़ते हैं, इसको गाइव नहीं पढ़ रहे हैं। तो कुछ स्पेलिंग्स होती है वहाँ पर कोई रूल नहीं लगता है तो इसको गिव ही पढ़ेंगे, गाइव करके नहीं पढ़ेंगे। गिव का मतलब देना। आगे है यहाँ पर होल्ड, ये है hold, O L D old हो गया, एच जुड़ गया तो होल्ड हो गया। होल्ड का मतलब पकड़ना, जैसे बोलते हैं होल्ड इट यानी इसे पकड़ो, तो होल्ड का मतलब पकड़ना। ये है होल, यहाँ पर ई साइलेंट है, होल का मतलब होता है छेद। ये है हॉप, इसको पढ़ेंगे हॉप और इसको होप, दोनों में देखें डिफरेंस है। यहाँ लास्ट में ई लगा इस होप में तो हमने होप यानी थोड़ा लॉन्ग पढ़ा, और इसको शॉर्ट में हॉप यानी ओ का साउंड शॉर्ट आ रहा है, हॉप। हॉप का मतलब कूदना, और ये जो होप है, होप का मतलब आशा करना, उम्मीद करना, तो होप करना। ये है कीप, कीप का मतलब रखना, कीप रखना, कीप it here जैसे बोलते हैं कीप it here, इसे यहाँ रखो, तो कीप का मतलब रखना। अब यहाँ पर इन दोनों को देखें, ये नो है और इसको भी नो पढ़ेंगे। ये नो का मतलब नहीं, ठीक है, नो का मतलब नहीं, जैसे यस का ऑपोजिट नो। लेकिन ये जो नो है, नो का मतलब जानना, किसी को क्या तुम मुझे जानते हो, you know मी, तो इस तरीके से बोलते हैं, तो वो नो का मतलब जानना, तो यहाँ पर ध्यान रखें। यहाँ पर जो है के साइलेंट है, ठीक है, के साइलेंट है। नो अगर हम ऐसे भी पढ़ेंगे तो नाव करके उच्चारण हो रहा है, तो इसको ऐसे ही प्रैक्टिस कर लें, नो का मतलब जानना। ये है लेक, क्या है लेक, लेक का मतलब झील, लेक झील। लैंड, लैंड का मतलब ज़मीन या मैदान, लैंड। लास्ट, क्या है लास्ट, लास्ट का मतलब अंतिम, लास्ट। फिर ये है लिटिल, लिटिल का मतलब थोड़ा, लिटिल, डबल टी है यहाँ पर, ठीक है, लिटिल, और एल ई लास्ट में आ रहा है, लिटिल, ई एल ई नहीं लगाएं, एल ई लगाएं इसमें। लॉट, एल ओ टी, इसको लॉट पढ़ेंगे, लॉट का मतलब बहुत।
बहुत सारा जो होता है लॉट। ये है लॉस्ट। लॉस्ट का मतलब खो देना, जैसे कि मैंने अपनी घड़ी खो दी है तो I lost my watch, इस तरीके से लॉस्ट का यूज़ होता है। गुम हो जाना, कोई चीज़ खो देना तो लॉस्ट। फिर ये है लुक, क्या है? लुक पढ़ेंगे, लुक का मतलब देखना। लॉन्ग, लॉन्ग का मतलब लंबा, लॉन्ग। ये है लिव, तो इसको लिव और लाइव दोनों पढ़ेंगे, जैसे मैंने बताया लिव का मतलब होता है रहना, अगर ये पढ़ते हैं लिव तो इसका मतलब रहना। अगर इस, इसको हम लाइव, ये वाला लाइव पढ़ते हैं तो इसका लाइव का मतलब जीवित, जीवित होना कोई, तो लाइव। इसको पढ़ेंगे मेक, मेक का मतलब क्या होता है? बनाना। मैनी, एनी फिर एम जुड़ गया तो मैनी, मैनी का मतलब कई। मेट, मीट जो होता है उसी का ये दूसरा रूप है, एम डबल ई टी होता है ना मीट, मीट का मतलब मिलना और मैट का मतलब मिला, कि मैं उससे मिला तो I met him, इस तरीके से पास्ट टेंस में इसका यूज़ होगा। ये है माइन, क्या है? माइन, आई को आई पढ़ा है यहाँ पर, माइन, माइन का मतलब मेरा, मेरी या मेरे, माइन। ये है मून, मून का मतलब चंद्रमा, मून। मोर का मतलब अधिक, मोर, क्या पढ़ेंगे इसको? मोर, अधिक। फिर ये है मोस्ट, अधिकांश, यानी ये मोर है अधिक और इससे भी ज़्यादा तो मोस्ट अधिकांश, इससे भी अधिक हो जाएंगे अधिकांश, मोस्ट, मोर का मोस्ट। तो इस तरीके से सारे जो वर्ड्स हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत यूज़फुल है। तो आज की क्लास में बस इतना ही, तब तक आप इन सारे वर्ड्स की प्रैक्टिस कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।